खरे होकर पाने पीने के नुकसान खरे होकर पाने पीने के कई नुकसान होते हैं जिनमें से एक है किटनी की बिमारी और दूसरी अर्थराइटिस की समस्या हलांकि इसके और भी कई नुकसान हैं जिने हम आगे विस्तार से समझते हैं प्यास हम सभी को लगती है खाना खाने के बाद या उससे पहले आज मुद्दा ये नहीं है कि पाने कितना पीना चाहिए बलकि यह है कि इसे खरे होकर पीना चाहिए या बैठ कर इसे अगर खरे होकर पी रहे हैं तो इसके नुकसान क्या है और बैठ कर पी रहे हैं तो इसके फाइदे क्या है पहले आपको बताते हैं पानी पूरे दिन में कितना पीना चाहिए यूँ तो पानी पीना एक अच्छी आदत होती है इसे कई रोग दूर होते हैं पानी पीने से सरीर से टॉक्सिंस बाहर निकलते हैं और इंफ्लेमेशन गंदे वाइरस सरीर में नहीं रुखते मौसम में बदलावाने से सर्दी जुखाम की समस्या को भी पानी ही दूर करता है अब बात आती है पानी की मात्रा की तो रोज 2-5 लिटर पानी पीना आपकी सेहत के लिए आवस्यक है खाना खाने के तुरंत बाद क्यों नहीं पीना चाहिए पानी कहते हैं कि खाना खाने के तुरंत बाद पानी पीने से पाचन क्रिया पर बुरा प्रभाव पड़ता है खाना खाने के तक्रीवन आधे से एक घंटे तक पानी नहीं पीना चाहिए पाचन क्रिया कमजोर होती है और ये सेहत के लिए काफी नुकसान दे होता है खाने के तुरंत बाद पानी पीने से पेट में भोजन के साथ गैस्ट्रिक जूस बनने लगता है जिससे पेट और सीने में जलन के अलावा खाना ठीक से पच नहीं पाता वही अगर तीखा खाना खा रहे हैं तो घुट घुट कर पानी पीएं एक साथ धेर सारा पानी पीने से खाना पचने में दिक्कत हो सकती है खरे होकर पानी पीने के नुकसान खरे होकर पानी पीने के कई नुकसान होते हैं जिनमें से एक है किट्नी की बिमारी और दूसरी अर्थराइटिस की समस्या, हाला कि इसके और भी कई नुक्सान होते हैं जिने विस्तार से आगे समझते हैं, सबसे पहले है पेट की बिमारी, खरे होकर पानी पीने से तेजी से पानी फुड पाइप द्वारा पेट में जाता है, ये आसपास के अंगो और पेट को नुक्सान पहुँचाता है, पाचन क्रिया को बिगारता है, अपच की समस्या, जब बैठे होते हैं, तो मसल्स और नर्वस सिस्टम रिलेक्स होती है, पानी आसानी से पच जाता है, जबकि खरे होकर इसे पीने से अपच की समस्या पैदा होती है, किडिनी से जूरी समस्या, किडिनी का काम पानी को सही डंग से छानना होता है, जब घरे होकर पानी पीते हैं तो ये अपना कार्य ठीक तरह से नहीं कर पाती है कारण वस पानी सही तरह से चंता नहीं है और यूरीन साप नहीं आता और गंदगी किडिनी में ही रुक जाती है इसके चलते किडिनी की समस्या, यूरिन में इंफेक्शन और जलन महसूस होती है एक और कारण है अर्थराइटिस घरे होकर पानी पीने से पानी सीधा घुटनों में उतरता है यानि जोरों में मौजुद तरल पदार्थों का संतूलन बिगर जाता है जिससे जोरों के दर्द की समस्याएं होने लगती है अब बात करते हैं बैठ कर पानी पीने के क्या है फायदे बैठ कर पानी पीने से पानी सही तरीके से पच्चता है और सेज तक पहुंचता है जितने पानी की सरीर को जरूरत होती है उसे सोख कर बाकी का पानी यूरीन के जरिये सरीर से बाहर निकलता है इसमें सरीर के टॉक्सिंस भी सामिल रगते हैं गरम पानी पीने से अतिरिक्त चर्वी नहीं बनती और वजन भी घड़ता है पानी खून में हानी कारक तत्वों को घुलने नहीं देता उल्टा ये खून साप करता है घुट घुट कर जब पानी पीते हैं तो इसे पेट में एसिड का स्थब नहीं बढ़ता बलकि खराब एसिड सरीर से बाहर निकलता है खाली पेट पानी पीने के फाइदे कहते हैं सुबर-सुबर अगर आप फानी पीते हैं तो सेहत के लिए काफी फाइदे मंध होता है रात में पनेपने वाले गंदे तत्व पानी के जरीए सरीर से बाहर निकलते हैं पूरे दिन में आठ ग्लास पानी पीना सही है वहीं अगर आप खाली पेट गुनगुना पानी पीते हैं तो इससे भी काफी फाइदा मिलता है इससे कई बिमारियों बरत काबू पाया जा सकता है खुन साफ होता है और सरीर से विसाइले पदार्थ बाहर निकलते है चेहरे पर चमक आती है और पानी सरीर के हर सेल को हाइडरेट करता है नई कोशिकाओं का निर्मान होता है और मेटाबॉलजियम बहतर होता है पाचन क्रिया सही काम कर पाती है पाते ठीक रहती है पेट साफ रहता है कबज की सिकायत नहीं होती पानी वजन घटाने में भी मदद करता है यानि अगर आप पानी पीते रहेंगे तो सरीर से टॉक्सिस निकलते रहेंगे स्कीन हाइडरेट रहेगी फैट सरीर में नहीं जमेगा वजन घटेगा गले में खरास, मासिक धर्म, आखें, पेसाब और कितनी से जुरी समस्याएं कम होंगी